नमस्कार दोस्तों, एक बहुत यूनिक खबर सामने आई है। अगर आपने कहीं पर पढ़ा हो, देखा हो इस न्यूज़ को, बेसिकली क्या हुआ है कि जो twitter के सीईओ हैं that is Jack Dorsey, उन्होंने डिसाइड किया है कि वो अपना पहला Tweet 2006 में उन्होंने एक अपना पहला Tweet किया था, उसको वो सेल करने वाले हैं। और एक वेबसाइट है जहां पर ये सेल किया जाएगा। तीन महीने पहले ही ये वेबसाइट लॉन्च हुआ था। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, Twitter CEO Jack Dorsey puts up his first ever tweet for sale as NFT. तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा ये एनएफटी क्या है और कैसे पॉसिबल है ये चीज। मतलब कि मैंने एक Tweet किया और मैं उसको बेचकर पैसे भी कमा सकता हूं, ऐसा भी पॉसिबल है क्या? तो यहां पर हम इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और twitter पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और आपको जैसा कि पता है कि यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है और आपके लिए अच्छा मौका है कि यहां पर study iq के जो कोर्स हैं उसके माध्यम से आप अपने प्रिपरेशन को और ज्यादा बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसके अंदर कंटेंट देखेंगे, जो फीचर्स हैं, आपको हर एक चीज कॉम्प्रिहेंसिव वे में ऑलरेडी तैयार मिलेगी। तो चलिए सबसे पहले आप यहां पर देखते हैं कि हुआ क्या है। तो twitter के जो सीईओ है, मैंने आपको बताया jack dorsey, उन्होंने यहां पर डिसाइड किया है कि मार्च 2006 में जो पहला Tweet था उसको यहां पर वो सेल करने वाले हैं। आप देख सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च 2006 उन्होंने ये Tweet किया था, just setting up my Twitter. तो ये बेसिकली क्या है कि एक यूनिक है अपने आप में, क्योंकि अब देखिए उस समय तो उतना अंदाजा नहीं था कि twitter इतना ज्यादा फेमस हो जाएगा, लेकिन आज के डेट में अगर हम देखते हैं तो अपने आप में ये जो Tweet है वो बहुत ज्यादा यूनिक हो गया है। तो यहां पर वो क्या कर रहे हैं, इसको बेच रहे हैं। तो जो भी पर्सन जो इसको खरीदेगा, मतलब उसको पेमेंट करनी होगी और वो पर्सन ओन कर सकता है इस Tweet को। सपोज मैंने डिसाइड किया कि मैं इस Tweet को खरीदना चाहता हूं क्योंकि मुझे अच्छा लगता है ये Tweet, जस्ट ऐसा ही है, मतलब यहां पर मुझे आ, कुछ कुछ ऐसा प्राप्त नहीं हो रहा है, लेकिन हां मैं कह सकता हूं कि इस Tweet का मैं ओनर हूं, that's it, ठीक है। तो यहां पर मुझे उसके लिए पेमेंट करना होगा और jack dorsey ने डिसाइड किया है कि वो अपना पहला Tweet जो है वो सेल करेंगे। और ये सेल कहां पर किया जाएगा, इस वेबसाइट का नाम है वैल्यूएबल्स बाय सेंट। जी हां, यहां पर आप देख सकते हो, इसका वेबसाइट पे मैं गया था और यहां पर आप v dot cent dot co आपको जाना पड़ेगा। तो वैल्यूएबल्स बाय सेंट इस वेबसाइट का नाम है और यहां पर आप देख सकते हो बाय एंड सेल ट्वीट्स। तो यहां पर बेसिकली क्या होता है, कोई भी Tweet हो, twitter प्लेटफॉर्म पर कोई भी Tweet हुआ हो, आप उसके लिए ऑफर दे सकते हो। आप उसके ओनर को कह सकते हो जिसने वो Tweet किया है कि मैं इसके लिए यहां पर पांच डॉलर, दस डॉलर, हजार डॉलर मैं इसको देने के लिए तैयार हूं। और जिसने वो Tweet किया है वो डिसाइड कर सकता है कि क्या वो उस Tweet को सेल करना चाहता है कि नहीं करना चाहता है। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि एक तरह का डिजिटल, यूनिक डिजिटल सिग्नेचर हो जाएगा। मतलब कि सपोज ये वाला मैंने आपको Tweet बताया कि ये Tweet jack Dorsey बेचना चाहते हैं, तो इसका क्या होगा, एक सर्टिफिकेट तैयार हो जाएगा, डिजिटल सर्टिफिकेट। अब डिजिटल सर्टिफिकेट आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे शेयर हो गया, ठीक है, शेयर भी क्या है, एक तरह का डीमेटेरियलाइज फॉर्म में आने लगा है सब कुछ, राइट। तो डिजिटल प्लेटफॉर्म में आ गया कि आप, आप इतने शेयर ओन करते हो, जैसे बॉन्ड हो गया, ठीक है, आपने सरकार की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में निवेश किया तो सरकार ने ये बॉन्ड आपको दे दिया, राइट, आरबीआई ने दे दिया, तो ये आप ओन करते हो, इतना आपने खरीदा है। कुछ उसी प्रकार का एक डिजिटल सर्टिफिकेट होगा जो कि यहां पर दे दिया जाएगा कि आप इस Tweet के ओनर हो, दैट्स इट, यही इसका मतलब होता है। और ये बेसिकली क्या होगा, it is as a Non Fungible Token, NFT जिसको कहा जा रहा है। एनएफटी वो होता है बेसिकली कि एक तरह का डिजिटल टोकन होगा जिसके तहत आप यहां पर उस Tweet को खरीद सकते हो, आप उसके ओनर बन सकते हो। और ये जो Tweet की वैल्यू है, लेट मी टेल यू, ये भी ऊपर नीचे होती रहती है। सपोज आज के डेट में आपने किसी ने सपोज ये हजार डॉलर में खरीद लिया ये Tweet, ठीक है, तो हो सकता है कल के डेट में आपसे, ठीक है, सपोज jack Dorsey ए है और एक पर्सन बी है, उसने पर्सन बी ने क्या किया, ए से खरीद लिया, और फिर एक और पर्सन सी है, उसको उसका ये मानना था कि नहीं मुझे खरीदना था, तो वो फिर बी को ऑफर कर सकता है कि आपने ये जो jack Dorsey से खरीदा है मैं इसके लिए बारह सौ डॉलर पे करने के लिए तैयार हूं। तो इसकी वैल्यू जो है वो ऊपर नीचे भी होती रहती है, ये आपको यहां पर समझना है। लेकिन स्टिल I am sure कि अभी भी बहुत सारे डाउट होंगे कि एग्जैक्टली इसका मतलब क्या है। देखो सिंपली एक तरह का डिजिटल सर्टिफिकेट होगा ये, मतलब ये, ये जो Tweet है ना, ये जो Tweet है उसका एक डिजिटल सर्टिफिकेट बनाकर दे दिया जा रहा है आपको, और ये कहा जा रहा है कि आप इस Tweet के ओनर हो, ठीक है, इससे ज्यादा या कम कुछ भी नहीं है, बस सिंपल सा इसका ये मतलब है। और ये यूनिक है अपने आप में, ठीक है, जैसे कि, अ, यूनिक किस हिसाब से है कि बेसिकली अगर jack Dorsey ने बोला कि मैं ये Tweet बेच रहा हूं, तो jack Dorsey इसको सिग्नेचर करके देंगे, डिजि-, डिजिटल सिग्नेचर होगा उनका, वेरीफाइड होगा, और ये सर्टिफिकेट बन जाएगा, और ये एक यूनिक सर्टिफिकेट होगा, एक सिंगल सर्टिफिकेट होगा। अब वापस से ये सर्टिफिकेट नहीं बन सकता, और ये क्रिप्टोग्राफी के तहत किया जाएगा सब कुछ, मतलब कि जो सिक्योर कोड होते हैं वो होगा। तो यहां पर एक सिंगल डिजिटल सर्टिफिकेट होगा और इस सर्टिफिकेट की बाइंग एंड सेलिंग होगी। आई, आई होप कि अब आप समझ रहे होंगे, उस Tweet की एक तरह से बाइंग एंड सेलिंग नहीं है, ये जो सर्टिफिकेट है कि ये कौन ओनर होगा इस Tweet का, उसकी बाइंग एंड सेलिंग हो रही है बेसिकली, दैट्स इट। और इसके लिए जो लोग हैं वो किसी भी Tweet को के लिए ऑफर दे सकते हैं। जी हाँ, twitter के ऊपर कोई भी Tweet हो उसके लिए आप ऑफर दे सकते हो कि मैं इसको पचास डॉलर में खरीदना चाहता हूं, मैं इसको सौ डॉलर में खरीदना चाहता हूं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, जब इस वेबसाइट के अंदर मैं गया तो वहां पर बहुत सारे Tweet मिले, जैसे कि एलोन मस्क का ये वाला Tweet है, आई लव twitter. तो एक पर्सन है, ये हैंडल इनका नाम है, इन्होंने ऑफर किया है छह डॉलर इसके लिए, आप देख सकते हो। एक और नीचे आप देख सकते हो एलोन मस्क ने ये वाला Tweet किया था, who controls the memes controls the universe. इसके लिए ये जो एक हैंडल है उन्होंने यहां पर वन फिफ्टी डॉलर ऑफर किया है। अब ऑफर करने का यह मतलब नहीं है कि ये पर्सन इसके ओनर बन गए हैं, ऑफर करने का यह मतलब है कि अगर एलॉन मस्क चाहते हैं कि वो इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लें, तब यहां पर एक डिजिटल सर्टिफिकेट तैयार कर दिया जाएगा और ये डिजिटल सर्टिफिकेट एक वन फिफ्टी डॉलर वो पे करेंगे, एलॉन मस्क ने ले लिया उसको और वो डिजिटल सर्टिफिकेट इस पर्सन के पास आ जाएगा। तो ये पर्सन क्लेम कर सकता है कि ये Tweet मेरा है, दैट्स इट।
इनफैक्ट आप यहां पर यह भी देख सकते हो कि जैसे ये हो गया, इसके अंदर आप क्लिक करोगे यहां पर किसी भी Tweet के ऊपर तो यहां पर आप ऑफर दे सकते हो। सपोज इस पर्सन ने 150 डॉलर का ऑफर दिया है हाईएस्ट, आप यहां पर 160 डॉलर, 170 डॉलर इस तरह से ऑफर दे सकते हैं। लेकिन अल्टीमेटली यहां पर जो क्रिएटर है, जो एलॉन मस्क है, उनको डिसाइड करना है कि क्या वो बेचना चाहते हैं कि नहीं। अगर वो नहीं बेचना चाहते ठीक है, वो वो नहीं बिकेगा। लेकिन स्टिल यहां पर अब आप देखोगे तो एक और क्वेश्चन आएगा कि सपोज किसी पर्सन ने ये वाला Tweet खरीद लिया, एलॉन मस्क का ये Tweet खरीद लिया, तो क्या एलॉन मस्क के twitter हैंडल से जितने भी ट्वीट्स हैं उसमें से क्या ये वाला Tweet हट जाएगा वहां से? नहीं, वो Tweet वैसा का वैसा ही रहेगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये एक तरह का जस्ट डिजिटल सर्टिफिकेट है जो कि उसकी बाइंग एंड सेलिंग हो रही है। I hope कि अब यहां पर आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। लेकिन यहां पर एक और क्वेश्चन आता है कि कोई भी पर्सन इसको खरीदेगा क्यों, मतलब कि मैं क्यों खरीदूंगा इसको, इसके क्या क्या फायदे हैं? तो देखिए, इसके कई तरह से आप इस चीजों को देख सकते हो। एक है इन्वेस्टमेंट पर्पस। हो सकता है कि आज जो पर्सन इसके लिए 160 डॉलर पे करने के लिए तैयार है, एलॉन मस्क का ये वाला जो Tweet है, कल चलकर ये हो सकता है कि 150 डॉलर से ये बढ़कर 200 डॉलर हो जाए, 300 डॉलर हो जाए। तो जिस पर्सन ने खरीदा था वो पर्सन किसी दूसरे पर्सन को बेच देगा और यहां पर पैसे कमा सकता है। मतलब ये एक तरह का इन्वेस्टमेंट भी हो सकता है, आप यूं समझिए। दूसरा यहां पर हो सकता है सेंटिमेंटल वैल्यू हो, आपका एक रिलेशन हो जो क्रिएटर है। जैसे कई लोगों को एलॉन मस्क बहुत ज्यादा पसंद है, डाई हार्ट फैन है, सचिन तेंदुलकर के बहुत ज्यादा फैन है, तो सचिन तेंदुलकर ने कुछ Tweet किया तो आपको शौक है कि वो खरीद लें। जैसे कि ऑटो ऑटोग्राफ होता है ना, कोई बैट है उनका, उन्होंने 200 रन मारा था इस बैट से और उन्होंने ऑटोग्राफ साइन कर दिया उस बैट के ऊपर, ठीक है। सेम उसी प्रकार से कि वो आप बैट खरीदना चाहते हो लेकिन वो फिजिकल में है, यहां पर सिंपली आप Tweet ऑन करोगे, बस यही डिफरेंस है यहां पर। बट I hope कि जो कॉन्सेप्ट है वो अब आपको यहां पर समझ में आ गया होगा। लेकिन अब यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इससे कौन कितना अर्न करेगा, ठीक है। सपोज 100 डॉलर की ये डील हुई है, सपोज मैं मान के चल रहा हूं 100 डॉलर का, डॉलर का हुआ है, तो किसको कितना रुपया मिलेगा? तो देखिए इसके अंदर बोला गया है कि ये जो वेबसाइट है वैल्यूएबल्स बाय सेंट, तो इसके अंदर बाइंग एंड सेलिंग हो रही है इस Tweet की। तो 95% जब पहली बार इसको बेचा जाएगा, सबसे फर्स्ट टाइम बेचा जाएगा, तो पूरा 95% मतलब 95 डॉलर यहां पर jack dorsey के पास चला जाएगा या फिर जिसका भी Tweet है चला जाएगा, और बाकी का जो 5% है वो वेबसाइट के पास आ जाएगा, जो वैल्यूएबल्स बाय सेंट है वो इससे कमाएगा 5%। लेकिन अगर सपोज दूसरी बार उसी Tweet को बेचा रहा है, पर्सन बी ने फिर वापस से किसी तीसरे पर्सन को बेच दिया, उस केस में क्या होगा कि बी के पास यहां पर 87.5% आएगा टोटल सेलिंग अमाउंट का, और 10% जो ओरिजिनल क्रिएटर था, अगेन एलॉन मस्क और जो भी हैं उनके पास ये 10% चला जाएगा, और बाकी का जो 2.5% है वो वेबसाइट के पास आ जाएगा। लेकिन ये पहले Tweet बेचने के बाद की बात है, सेकेंड थर्ड टाइम जब ये बेचा जाएगा तब इसमें ये चीजें की जा रही हैं। और एक और चीज मैं आपको बता दूं कि जो जो भी पैसे ट्रांसफर किए जा रहे हैं ये क्रिप्टो वॉलेट में किए जाएंगे, जैसे बिटकॉइन हो गया, जो क्रिप्टो करेंसी होते हैं उसके फॉर्म में यहां पर पेमेंट दिया जाएगा। और आ, मैं आपको बता दूं लास्ट में कि जो jack dorsey का Tweet है उसके ऊपर करीब ऑलरेडी बताया जा रहा है कि 88,000 डॉलर मतलब 1 लाख डॉलर का भी यहां पर ऑफर आया है, ऐसा बताया जा रहा है, और जिसकी वैल्यू 70-75 लाख रुपए, आप सोच के देख सकते हो, मतलब क्रेजी है ऐसा। तो I hope कि ये जो न्यूज न्यूज चल रहा था इसके बारे में सब कुछ आपको पता चल गया होगा।
जाने से पहले कि हम थोड़ा सा एक इकोनॉमी का क्वेश्चन कर लेते हैं। यहां पर आपको बताना है कि नॉन स्केड्यूल्ड बैंक, ठीक है, एक तो स्केड्यूल्ड बैंक होते हैं आपको पता है, ठीक है, जैसे आईसीआईसीआई, एसबीआई जो स्केड्यूल में आपका लिस्टेड होता है, लेकिन यहां पर जो नॉन स्केड्यूल्ड बैंक्स हैं इससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट हैं, इसको बताना है आपको कौन सा करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.